दोस्तो एलेक्टिक विकल इंडेस्टि की बात करें तो यहाँ पर काफी सारी बड़ी-बड़ी कमपनी एक दूसरे के साथ में पार्टनर्शिप करने पर लगी हुई हैं जैसे कि महिंदरा ने अभी हीरो के साथ में किया था एथन एनरजी ने भी कोगरो से पार्टनर्शिप की हुई है वहीं इसी तरह के से अब हमें बजाज इलेक्टिक के साथ में हस्कवाना कमपनी के कुछ नए इलेक्टिक टूविलर देहन को मिलेंगे तो सबसे पहले हस्कवाना कमपनी की बात कर लेते हैं ये कमपनी एक प्रिमियम टूविलर बनाती है इनकी बाइक्स दो लाग से स्टार्ट होती है जिसमें की काफी यूनिक टाइप का डिजाइन दिया जाता है जो की काफी लोग पसंद करते है और रोड प्रेजेंस काफी अच्छी होती है वहीं इस कमपनी को ओन करता है केटियम जहां दोस्तों ये कमपनी के अंडर ही आती है फिलाल केटियम शोरूम के अंदर ही हमें बजाज इलेक्टिक स्कूटर देहनों को मिलता है और अब हस्कवाना वेक्टर इलेक्टिक स्कूटर भी हमें इसी में देहनो को मिलेंगी जैसे कि इसका instrument console handle button आपको same बजाची तक जैसे देहिन को मिलेंगे वहीं इस scooter को company ने में 2021 में showcase किया था जिसमें कि अभी तक इसका design ही सामने आया है और ये scooter एक fully premium feature से load है जिसमें कि सभी expect कर रहे हैं कि इसमें हमें full LED lighting package मिलेगा fully digital instrument cluster anti-thrift टलारम, reverse mode, cruise control जैसे feature आपको इसमें मिल जाएंगे इसके लबा हस्कोणा vector scooter बजाची तक platform पर आने वाला है जिसमें कि 4 kWh की brushless DC motor मिलेगी जिसको power देने के लिए 3 kWh की lithium-ion battery इसमें दी जाएगी जो कि 95 km की range निकाल कर दे देगी और ने single charge वहीं इसमें top speed की बात की जाए तो यहाँ पर 70 km पर आरकी इसमें speed देखने को मिलेगी जो की multiple riding mode के साथ में आने वाली है वैसे बजाची तक में हमें कोई भी fast charging का option नहीं मिलता बट हस्कोणा के इस scooter में हमें fast charging का option भी देखने को मिलेगा इसके लबा इस scooter में front में disc brake with single side fork suspension दिये जाएंगे और rear में monosok suspension होंगे तो overall इस scooter को इंडिया में बनाया जाएगा जिसके बात में इसको और countries में भी export किया जाएगा और इसका design काफी कमाल का है यह scooter काफी premium category में आने वाला है बट अगर company 100 km तक की range के साथ में इस scooter को launch करती है तो इस scooter की price एक से डेड़ लाग रुपे के बीच में होनी चाहिए वैसे आपकी क्या है राए इस हजक वाना वेक्टर के बारे में क्या यह scooter डेड़ लाग की price में justify करेगा यह नहीं करेगा कमेंट करकी जुरू से बताना और दोस्तों वीडियो चलिगे हो तो आर प्लीज वीडियो को लाइक कर दिना मैं मिलता हूँ आप से को और इसी नई वीडियो में तब तक ले stay safe and safe ride